Hello everyone, my name is Anoop Singh और आप देख रहे हैं CNC टेक स्किल चैनल। दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है CUTTING TOOL पैरामीटर के बारे में, कि हम जो CUTTING TOOL यूज करते हैं vmc या एचएमसी मशीन में, तो उसका किस तरह का पैरामीटर निकाला जाता है, जैसे फीड rpm कैसे निकाला जाता है। तो सारी चीज़ें इस मैंने पीडीएफ में कंप्लीट की है और आपको बताऊंगा। और उम्मीद है कि अगर आप ये पूरा वीडियो देख लिए तो आपको इसके बाद कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फीड rpm के बारे में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ये हमारा ओनली vmc और एचएमसी के लिए है, ठीक है। तो आप लोग कहिएगा तो CNC के ऊपर भी मैं बना दूंगा इसका पैरामीटर का, बट इतने से आप अगर ये जान गए तो आप जो हमारा ड्रिलिंग होता है, मिलिंग होता है और टेपिंग होता है, ये सारी चीज़ का आप बहुत ईजिली से उसका फीड और rpm निकाल सकते हैं। बहुत सारा चीज़ है इसमें, एग्जांपल दे के भी मैंने बताया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमारा CUTTING SPEED होता है, ठीक है। CUTTING SPEED को कहते हैं, उसका फार्मूला होता है V equal to pi D N upon one thousand. जो इसमें वी है, जो वी सी कहते हैं, ठीक है, वो है हमारा CUTTING SPEED, ठीक है, ये है मीटर पर मिनट में, ठीक है। और इसमें जो डी है, ये डी की वैल्यू है, ये टूल का डायमीटर होता है जो कि एम एम ओ है, ठीक है। और एन है जो spindle speed यानी rpm, ये रेवोल्यूशन पर मिनट में होता है, ठीक है। और पाई है जो पाई के मान बाईस बटा सात, ठीक है। तो आप इसको समझ गए होंगे, क्योंकि यही एक मतलब इसमें से हम एन को इधर कर देंगे तो हमारा spindle speed निकल जाएगा, भी उधर चला जाएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। देखिए, जैसे spindle speed निकालना हो तो मैंने यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया है, एन को बाहर निकाला है और इस तरह कर देंगे तो आप one thousand into V upon five D हो जाएगा, ठीक है। तो हम इसे एन क्या होता है, एन होता है spindle speed यानी rpm, ठीक है। तो हम एन जो हमारा है वो है rpm, ठीक है। तो इस तरह करके और एक वन थाउजेंड we यानी हमारा CUTTING SPEED और पाई डी मतलब पाई का मान कितना है थ्री पॉइंट वन फोर टू और डी डायमीटर, ठीक है, टूल का डायमीटर। इसके ऊपर सारे के एक एक एग्जांपल मैंने लास्ट में बताई है, आप वीडियो को देखते रहिए, सारी चीज क्लियर हो जाएगी, कोई इसमें डाउट नहीं रहेगी आपको, ठीक है। उसके बाद देखिए एक और फार्मूला होता है, क्या होता है कि rpm cutting speed यानी वी, वीसी इंटू तीन सौ अट्ठारह अपॉन डायमीटर। तीन सौ अठारह जानते हैं क्या है, ये एक हजार में से ये इससे थ्री पॉइंट वन टू से भाग दीजिएगा तो इतना हो जाएगा। तो यही चीज है, बस इसको शॉर्टकट में लिख दिया है, आप इसको भी यूज कर सकते हैं, इसको भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। उसके आगे फिर वही चीज है, चलिए देखिए जो फीड होता है, हम तो rpm देख लिए, rpm क्या होता है। अब फीड क्या होता है, देखिए फीड का फार्मूला होता है S Z into Z into N. इसमें देखिए फीड क्या है, cutting feed rate है ये एफ, और फीड पर तीथ, मतलब एक तीथ पे आप कितना फीड देते हैं, point one, point two, point one eight. तो इसके बारे में आगे मैं चार्ट मेरे पास रखा है, वो आपको मैं अभी दिखाऊंगा इसमें, और ये आपको वहां से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एफ जेड, ठीक है जी। उसके बाद ये जेड है, नंबर ऑफ फ्लूट्स, कितने उसमें फ्लूट्स है, कितने इंसर्ट कट ले रही है, ठीक है। तो वो चीज यहाँ आ जाएगा। जैसे ड्रिल है उसमें दो फ्लूट्स हैं तो उसके दो फ्लूट्स यहाँ लग जाएंगे, ठीक है। और उसके तीत कितने, दो है, ठीक है। तो पर तीत पे कितने दे रहे हैं, तो वो चीज आपको यहाँ से हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है एन, spindle speed rpm, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, इसका भी मैं आपको आगे बताया, बस ये आपको फार्मूला बता रहा था। चलिए मैं आपको चार्ट दिखाता हूँ। देखिए ये हमारा है, ये है हमारा cutting speed FOR MILLING के लिए, ठीक है। जो वीसी होती है ना, हम कहते हैं वीसी कहाँ से लाएं, वही चीज है यहाँ पे, ठीक है। देखिए ये है हमारा एलॉय स्टील, जो कि हमारा टूल दो प्रकार का होता है, एच एस एस और हमारा एक कार्बाइड टूल होता है, ठीक है। ये मीटर पर एम एम में इसका पैरामीटर है, ठीक है। तो एलॉय स्टील के लिए हम देखिए जो हमारा ये है ना वीसी, ये हम अपने हिसाब से कम ज़्यादा टूल के डाई अकॉर्डिंग के सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एल्युमिनियम में कितना कर सकते हैं, ब्रास में कितना कर सकते हैं, कास्ट आयरन में कितना कर सकते हैं, स्टेनलेस स्टील है, ये सारे है टूल, टूल स्टील है जिससे हमारा टूल बनता है, तो ये सबका है, ठीक है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कार्बाइड पे क्या चलेगा, सबका ये पैरामीटर है, ठीक है। तो ऐसे आप, आपको आसान हो जाएगा जब आपके पास ये डाटा होगा तो हम वीसी हमें यहाँ से मिल जाएगी, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पे फीड पर teeth for milling rough cut, ठीक है। तो जो हमारा मिलिंग होता है उसका रफ कट में कितना देते हैं, फिनिश के लिए तो हमको पता है कि 20 माइक्रोन, 50 माइक्रोन, पॉइंट सॉरी 100 माइक्रोन तो हम ले सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बट अगर हमें रफ का पता हो तो बहुत अच्छे से हम टूल का spindle speed और rpm निकाल सकते हैं, ठीक है। देखिए इसमें बहुत सारे दिए गए हैं जो कि हम फेस मिलिंग करते हैं, सब जानते हैं face milling, helical milling, slot milling, end milling. ये तो देखिए ये सर्कुलर, सर्कुलर जो होते हैं पॉकेट मिलिंग होता है उसके लिए, तो ये सारा चीज है। ये फॉरवर्ड रिवर्स जो भी, ये तो हम बहुत कम यूज करते हैं, बट इसके लिए ये सब जो चीज है ये देखिए, इसमें देखिए एल्युमिनियम के लिए फेस मिलिंग का कितना दे सकते हैं, रफ पे कट इतना। और ये अगर helical milling कर रहे हैं, स्लॉटिंग मिलिंग कर रहे हैं, तो ये सारे मिलिंग के लिए देखिए ब्रास के लिए कितना दे सकते हैं, कास्ट आयरन में कितना दे सकते हैं, जो हमारा फेस मिलिंग होता है उसमें। तो ये कट है हमारे, ठीक है, रफ कट कितने कितने हम दे सकते हैं टूल को, एक इंसर्ट पे कितनी कट हम दे सकते हैं, उसके लिए ये हमारा ये चार्ट है, आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए ये हमारा एच एस जो टूल होता है उसके लिए था, ठीक है। अगर मेरा कार्बाइड का कटर है, कार्बाइड का कटर है तो उसमें क्या इसका पैरामीटर होगा, देखिए जैसे एल्युमिनियम का है, ब्रास है, तो ये जो भी है जितना helical milling, slot milling, end milling, ये सर्कुलर में, तो ये इस तरीके से हम उस इंसर्ट, उस टूल के एज पे कट हम दे के cutting कर सकते हैं। इससे हमें ये स्टैंडर्ड है, हमको ये पता चल जाएगा कि हम कितने लोड तक अपने मशीन को चला सकते हैं, ठीक है। नहीं तो हमें पता नहीं होता है, और एल्युमिनियम में हम कभी-कभी पॉइंट टू, पॉइंट थ्री भी दे देते हैं, उससे क्या होता है हमारा लॉस होता है, ठीक है। अगर पॉइंट फाइव दे सकते हैं, मान लीजिए हम यहाँ पॉइंट एट कर दिए तो इंसर्ट का लाइफ नहीं मिल पाएगा। तो ये सारी चीज़ें एक स्टैंडर्ड फॉर्म में है, ठीक है। इसके आगे चलते हैं, देखिए जो हमारा मिलिंग होता है, मिलिंग के लिए हम कौन किस तरह का फीड, उसका फीड क्या, feed per minute, feed per minute, तो यहाँ RPM into number of teeth, मतलब spindle speed कितन, जितना आप निकाल रखें और उसका या दे रखा है आपको, उसके बाद आपको यहाँ पे हमारा कितना उसमें इंसर्ट लगे हुए हैं, ठीक है, और प्रत्येक इंसर्ट पे आप कितने का कट दे रहे हैं जो हमारा यहाँ पे है, ठीक है। तो हम यहाँ से जो भी मिलिंग कर रहे हैं, स्लॉट मिलिंग कर रहे हैं, एंड मिल है, जो भी है, आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा फीड पर मिनट निकल जाएगा। अब फीड पर टीथ के लिए हम क्या करेंगे, मान लीजिए अगर हमें फीड पर मिनट है निकल गया, ठीक है। अगर कहीं हमें पूछ रहा है कि चलो तुम्हें देखेंगे आगे हम एग्जाम्पल में कि अगर हमें फीड पर टीथ निकलता है तो क्या क्या हमें पैरामीटर मिलती है, उसके लिए क्या निकालते हैं। देखिए फीड पर एम एम, जो हमारा फीड यहाँ से निकल जाएगा ना, ये जो फीड निकलेगा उसको यहाँ रख देंगे, नंबर ऑफ टीथ मतलब कितने हमारे कटर में इंसर्ट लगे हैं, ठीक है, और rpm कितना है, उस तरह कर देंगे तो एक टीथ पे कितना हमें कट आ रहा है ये पता चल जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए ये रेगुलेशन है, फीड पर रेगुलेशन, इसका होता है फीड पर टीथ, मतलब एक टीथ पर कितना लोड है प्लस नंबर ऑफ टीथ कितने इंसर्ट लगे हुए हैं कटर में, उससे हमारा या कितना कटिंग एज है उससे हमारा ए रेवोल्यूशन निकल जाता है, ठीक है। चलिए मैं ड्रिलिंग साइकिल के लिए आपको बता दूं थोड़ा सा। देखिए ये ड्रिलिंग ऑपरेशन के लिए है, ठीक है। ये जो होता है ये H S S, H S S का जो हमारा ड्रिल होता है, ठीक है, उसके लिए हम इस, इस पैरामीटर को यूज करेंगे, ठीक है। देखिए इसमें हमारा कुछ जैसे स्टील है, एल्युमिनियम, एलॉय है, ठीक है, तो ये मटेरियल है, ठीक है। और भी ये नीचे ये ब्रास है, ब्रॉन्ज है और ये कास्ट आयरन है, ठीक है। तो ये सारे चीज है। देखिए इसमें हम दो तरीके से डाल सकते हैं, ये cutting, cutting speed है और ये हमारा फीड है एम एम पर रेवोल्यूशन, ये है मीटर पर मिनट, ठीक है। तो हमें अगर डाया पाँच के लिए लेना है तो इतना लेंगे, दस के लिए इतना लेना है, अगर आठ के सात के ले रहे हैं तो इसके बीच में हम ले सकते हैं, अपने से हम उसका वो निकाल सकते हैं, ठीक है। पंद्रह के लिए इतना लेना है, बीस के लिए इतना लेना है और पच्चीस के लिए इतना लेना है, ठीक है। तो आपको ये पता लग गया होगा थोड़ा थोड़ा आइडिया। देखिए एल्युमिनियम के लिए कितना कितना लेना है आपको, उसके लिए हमें ये cutting speed कितनी लेनी है, तो आपको मैं सब चीज़ आगे बता दूंगा, ठीक है। ब्रास के लिए कितना लेना है, तो ये, ये जो चार्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इसके माध्यम से आप निकालते हैं तो आपका टूल की लाइफ भी मिल जाएगा, प्लस cutting भी सही होगी और टाइम भी सही लगेगा, ठीक है। तो इसी तरह हम जो भी ब्रास होता है उसके लिए क्या लेते हैं, कितने डाया पे कितने का हम रेगुलेशन कट लेंगे जो ड्रिल में हम डालते हैं, ठीक है। तो चलते हैं आगे, अब आपको मैं एग्जाम्पल दिखा दूं, ठीक है। थोड़ा सा इधर देखिए ड्रिल का फीड रेट कैसे निकालते हैं। ड्रिल का फीड रेट निकालते हैं rpm इनटू, ठीक है। आज देखिए फीड पर रेवोल्यूशन, मान लीजिए rpm आपके पास 2000 है और डाया कितना का, मान लीजिए डाया 10 का बनाना है, तो इसका अगर हमको एल्युमिनियम में चलाना है तो दस, 10 के एल्युमिनियम rpm 2000 इंटू 0.2, तो हमारा क्या निकल जाएगा, फीड निकल जाएगा जितना भी आ जाए, ठीक है। अगर आपसे कोई कहे कि भाई इस ड्रिलिंग का, ड्रिलिंग साइकिल का टाइम कितना लगेगा, मान लीजिए कि हमारा जो साइकिल टाइम होता है, हम तो मशीन पे चलाते हैं तो पता लगता है प्रोग्राम हमारा दो मिनट में बना चाहे तीन मिनट में बना या पाँच मिनट में बन रहा है, बट हमें अभी पहले एनालिसिस करना होगा कि हम ये ड्रिल कर रहे हैं तो इसमें कितना टाइम हम देंगे, ठीक है। तो हम, हम इस फॉर्मूले से हम इसका एनालिसिस कर सकते हैं, ठीक है। DRILLING TIME निकालते हैं, T equal to P sorry साठ into P upon N into F, ठीक है। तो हमारा जो T है वो टाइम इन सेकेंड है और P है ये है हमारा ड्रिलिंग डेप्थ है mm में है और फीड पर mm पर रेवोल्यूशन फीड है और N है spindle speed rpm। इसके बारे में मैं आपको एग्जांपल बताया हूँ, ठीक है। और टेप के लिए आप जानते हैं rpm इंटू पिच होता है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ एक एक करके, और वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, आप लास्ट तक देखिए। अगर इसमें भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। और वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए मैं एग्जाम्पल स्टार्ट करता हूँ। देखिए आपके सामने है एग्जाम्पल फर्स्ट। इसमें क्या है कि हमको कैलकुलेशन करना rpm और फीड। मान लीजिए हमको rpm और फीड, ये बहुत चीज आपको इंटरव्यू में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इंटरव्यू में आप जाइएगा तो ऐसे ही क्वेश्चन मिल जाता है आठ दस, और कहते हैं कि भाई इसका rpm फीड निकालो, फीड पर तीथ निकालो, तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आपके सामने आ जाते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा इस पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए जैसे हमारा cutting speed है, cutting speed कितना है हमारा, cutting speed है ढाई सौ मीटर पर एम एम, सॉरी मीटर पर मिनट। और ये हमारा cutting डायमीटर कितना है दस एम एम का, और नंबर ऑफ टीथ कितना है दो है। और इस यहाँ देखिए number of sorry feed पर टीथ, ठीक है, और ये rpm और फीड निकालना है। इसमें क्या दे रखा है अपना cutting वीसी दे रखा है, और ये हमारा टूल का डाया दे रखा है, और इसमें बता रहा है कि टूल में दो इंसर्ट लगे हैं, दो हमारा टूथ है, टीथ है, ठीक है, और cutting टीथ दो है, और हमारा जो है एक, एक cutting टीथ पे 0.1 का हम कट दे रहे हैं। जैसे मान लीजिए ये जैसे टूल है आपके पास सामने दिख रहा है, इसमें दो इंसर्ट लगे हैं, ठीक है, ये दोनों इंसर्ट के लिए हमें आरपी सॉरी वीसी इतना मिल चुकी है, और ये हमारा जो डाया है ये टूल का डाया 10 का है, और इसमें दो हमारे नंबर ऑफ टीथ है, और ये एक टीथ पे 0.1 का कट है, ठीक है। तो इसका हम rpm और फीड कैसे निकालेंगे, चलिए मैं कैलकुलेशन करके रखा हूँ, बता रहा हूँ आपको। देखिए ये आप rpm इक्वल टू जानते हैं, N equal to one thousand into V upon pi D होता है, ठीक है। तो इसके लिए मैंने क्या कर रखा है, देखिए एक हजार आपका तो ये वीसी कितना दे रखा है, वीसी हमारे ढाई सौ दे रखा है, तो ढाई सौ हो गया अपॉन ये हमारा पाई का मान थ्री पॉइंट वन टू इंटू एक सॉरी दस, दस क्या है हमारा टूल का डायमीटर है, ठीक है। तो इससे हमने मल्टीप्लाई किया, इतना आ गया, इतने से इतने भाग दिया तो इतना आ गया सात हजार नौ सौ छप्पन पॉइंट सेवन वन फाइव, ठीक है। तो हम इसको संतावन लिख सकते हैं रेवोल्यूशन पर मिनट rpm है, ठीक है। फीड रेट क्या निकालेंगे, S Z into Z into RPM. तो एस जेड क्या था, एस जेड हमारा था फीड पर तीथ, एक तीथ पे कितना, और इसमें नंबर ऑफ तीथ कितना है दो, ठीक है, और आपका ये rpm कितना है इतना, इससे मल्टीप्लाई कीजिएगा तो इतना आएगा, इतने को हम पंद्रह एक हजार पाँच सौ इक्यानवे पॉइंट फोर आएगा, बट हम इसको लिख सकते हैं एक हजार पाँच सौ बानवे एम एम पर मिनट, ठीक है। तो आपको यहाँ कुछ क्लियर हो गया होगा कि हम फीड कैसे निकालेंगे टूल का, ठीक है। अगर आपको मान लीजिए पैरामीटर नहीं दे रखा है, अगर थोड़ा सा बता दिया, अगर टूल आपको हाथ में ला के दे दी कि ले भाई ये इसका हमको फीड और rpm निकाल के बता, तो आपको उसमें देखना पड़ेगा फ्लूइड्स कितने हैं, ठीक है।
आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब चलिए दूसरा एग्जांपल दिखा रहा हूँ, ठीक है। देखिए ये हमारे पास कटर है, कटर में इसमें चार एज है, एक दो तीन चार, ठीक है। अगर चार एज है तो चार एज के लिए देखिए इसके लिए cutting speed हमारा इतना दे रखा है और हमारा ये डायमीटर इतना है और इसका नंबर ऑफ टीथ कितने हैं, चार है इसमें, ठीक है, चार है, एक दो तीन चार, ठीक है। और इसका पर पर टीथ कितना फीड दे रखा है, जीरो पॉइंट वन फाइव, ठीक है। और इसका rpm और फीड निकालना है, सेम वैसे ही मैंने वही फार्मूला लगाया, बट मैं आपको इसलिए दिखाया कि इसमें चार टीथ है उसमें दो था, ठीक है। सेम फार्मूला लगा के मैंने इसका rpm आया है 2918, यहाँ आया 2917, मल्टीप्लाई कर लिए, आप भी एक बार चेक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फीड भी मैंने इसी प्रकार निकाला, देखिए पॉइंट टू हमारा हो गया और ये हमारा कितना है, नंबर ऑफ टीथ चार है और rpm कितना निकल रखा है, इतना निकल रहा है, इसे मल्टीप्लाई किए इतना आया तो हम इसको लिख सकते हैं सत्रह इक्यावन एम एम पर मिनट, ठीक है। तो आप लोग आगे चलते हैं, देखिए एग्जाम्पल थ्री, इसमें कुछ अलग है, ठीक है। ये एक इसमें कैलकुलेट करना है हमको cutting speed और फीड पर टीथ, ठीक है। इसमें क्या करना है, cutting speed और फीड पर टीथ इसका कैलकुलेशन करना है, ठीक है। इसमें देखिए rpm इक्वल टू क्या है, पंद्रह हजार रिवोल्यूशन पर मिनट और फीड कितना है, तीन हजार एम एम पर मिनट, ठीक है। इसमें देखिए आपका rpm और फीड दे रखा है, अगर cutting speed कह रहा है यानी वीसी निकालने के कह रहा है कि इस टूल का वीसी कितना होगा, ठीक है। और इसमें नंबर ऑफ टीथ कितना है, दो है, यानी इसमें इंसर्ट कितने लगे हैं, दो लगे हैं, cutting एज कितने हैं, दो है, जो भी मान लीजिए। उसके बाद कटर का डायमीटर कितना है, डायमीटर छः एम एम का है, उसमें हमको निकालना है cutting speed और फीड पर टीथ, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए हमारा जो हम वीसी निकालते हैं, क्या निकालते हैं, pi D N upon one thousand, यही निकालते हैं ना। तो जो हमारा पाई का मान ये रहा, डायमीटर सिक्स है और एन क्या है, rpm, rpm यहाँ वन थाउजेंड, इतना अपॉन इतना इक्वल टू इतना हमारा वीसी आ गया, जो कि आया है टू टू ए दो सौ बिरासी पॉइंट सेवन एट, ठीक है। तो हम दो सौ तिरासी एम एम पर मिनट लिख सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो इसको भी एक्चुअल दिखा सकते हैं, ठीक है, अगर एक्चुअल कोई मांग रहा है तो, ठीक है। और अगर फीड पर तीथ निकालना होगा, एक तीथ पे कितना उसका फार्मूला होता है, feed feed in M M per minute, आपको मैंने ऊपर बताया था, ठीक है। Number of teeth into RPM, मान लीजिए तीन हजार आपका क्या था, इसमें तीन हजार फीड दे रखा था, feed per feed in M M per minute, ठीक है। और तीन हजार ये है, और उसके बाद आपका दो न, ये क्या है, नंबर ऑफ टूथ कितना है दो, और इसका rpm कितना दे रखा है पंद्रह हजार। तो आप इसका मल्टीप्लाई कीजिएगा तो इतना आ जाएगा, वन वन अपॉइंट टेन आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा कट कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट वन, ठीक है, एम एम, ठीक है, इतना का हमारा कट हो जाएगा। अगर मान लीजिए ड्रिलिंग का हमें फीड निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तो मान लीजिए दस का डाया है हमारा टूल का और स्टेनलेस स्टील में हमें ड्रिल करना है, ठीक है। तो उसका फार्मूला आपको बताया था rpm into feed per revolution, ठीक है। तो मान लीजिए दो हज़ार तो हमें spindle speed है, ठीक है, rpm, और हमें दस का निकालना है स्टेनलेस स्टील के लिए, तो हम चलेंगे अपने चार्ट पे। देखिए स्टेनलेस स्टील के लिए दस के लिए कितना दे रखा है जीरो पॉइंट वन एट, तो हमने यहाँ पे zero point one eight equal to तीन सौ साठ हमारा फीड निकल गया, ठीक है। तो अगर rpm निकालना है तो rpm निकालने के लिए आप जानते ही हैं एन, एन इक्वल टू आपको जो मैं ऊपर बताया था one thousand into V C upon five D, ठीक है। तो आप इस फार्मूले को देखकर आप इसका rpm निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई ज़्यादा बड़ी बात ना है, ठीक है। और चलिए मैं आपको DRILLING TIME निकालने को आपको मैंने बताया था। देखिए इसमें क्या है कि आपका साठ, साठ तो है ही, इंटू फी कितना है बीस एम एम डेप्थ मैंने दे रखा है, और ये rpm दो हज़ार दे रखा है और फीड दो सौ दे रखा है। तो इसका क्या निकल जाएगा, इसका जो हम कैलकुलेशन करेंगे तो zero point zero zero three second में हमारा ये ड्रिलिंग हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे फेसबुक पेज पे जाइए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा और वहीं से आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगा, तो आप वहाँ से हमें ले सकते हैं इस पीडीएफ को, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।